ये कहानी बहुत पुरानी है। एक बार महात्मा बुद्ध एक पेड़ के नीचे बैठकर अपनी साधना में लीन थे। यह साधना वह काफ़ी दिन से कर रहे थे, लेकिन एक दिन एक शिकारी उसी रास्ते से जा रहा था। उस शिकारी ने महात्मा बुद्ध के बारे में बहुत सी अच्छी बातें सुनी थी, उनकी बहुत तारीफ़ें सुनी थी, उनके स्वभाव के बारे में, उनके ज्ञान के बारे में, लेकिन उसे इन सब बातों पर यकीन नहीं था। वह खुद ही जानना चाहता था कि क्या जो लोग महात्मा बुद्ध के बारे में कहते हैं वो सच है या फिर झूठ। उसने रास्ते में जब महात्मा बुद्ध को साधना करते हुए देखा तो उसके मन में एक विचार आया कि क्यों न बुद्ध की परीक्षा ली जाए और ये जाना जाए कि जो लोग महात्मा बुद्ध के बारे में कहते हैं क्या वो सच है या फिर झूठ। इससे उनकी असलियत का भी मुझे पता चल जाएगा। शिकारी वहीं पर खड़ा होकर काफ़ी देर तक ये सोचने लगा कि ऐसा क्या किया जाए जिससे मुझे ये पता चल सके कि महात्मा बुद्ध सच में एक महान आत्मा है। वह इधर उधर देख ही रहा था कि तभी उसकी नज़र एक पत्थर पर पड़ी और उस शिकारी के मन में एक विचार आया। उस शिकारी ने उस पत्थर को उठा लिया और साधना में लीन महात्मा बुद्ध को फेंक कर मारने लगा। उस शिकारी ने उस पत्थर को इतनी तेजी से फेंक कर मारा था कि महात्मा बुद्ध को बहुत ही जोर की चोट लगी, लेकिन अभी भी वो अपनी साधना में लीन थे। लेकिन महात्मा बुद्ध ने शिकारी के इस दुर्व्यवहार के लिए कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी। वह बस चुपचाप अपनी साधना में लीन रहे। महात्मा बुद्ध का मानना था कि चोट लगने पर सिर्फ शरीर को तकलीफ होती है, आत्मा को नहीं। ठीक उसी प्रकार जब उस शिकारी ने पत्थर फेंक कर महात्मा बुद्ध को मारा तो उनके शरीर को तकलीफ हुई, ना कि उनकी आत्मा को। और महात्मा बुद्ध बिना किसी प्रतिक्रिया दिए साधना में लगे रहे। शिकारी कुछ समय तक महात्मा बुद्ध की तरफ ही देखता रहा कि देखूं तो सही कि इस पर महात्मा बुद्ध क्या प्रतिक्रिया देते हैं। वो देखता रहा और कुछ देर तक यूं ही बैठकर सोचता रहा कि अब महात्मा बुद्ध कुछ न कुछ प्रतिक्रिया तो जरूर करेंगे।
लेकिन महात्मा बुद्ध अपनी साधना में यूं ही लीन रहे। उन्होंने उस शिकारी को कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी। वह शिकारी बहुत देर से देख रहा था, लेकिन जब कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली तो उसने एक बार फिर से पत्थर उठाया और महात्मा बुद्ध को फिर से तेजी से फेंक कर मारा। अब की बार ये जो पत्थर था ये उनकी आंखों के ऊपर जा लगा और उस जगह से खून बहने लगा। अब महात्मा बुद्ध को ये एहसास हो चुका था कि उनके शरीर से रक्त बह रहा है, लेकिन तब भी वो अपने ध्यान में लीन थे। जब इस बार भी महात्मा बुद्ध ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी तो वह शिकारी और भी ज्यादा क्रोधित हो उठा। उसे समझ नहीं आ रहा था कि इतनी चोट लगने के बाद भी ये बुद्ध कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं दे रहा है, जिससे उसे अधिक क्रोध आने लगा। और इसी क्रोधवश उस शिकारी ने महात्मा बुद्ध को एक और पत्थर फेंक कर मारा। अब की बार महात्मा बुद्ध के शरीर से और भी तेजी से रक्त बहने लगा। उन्हें इतनी तेज पीड़ा हो रही थी कि उनकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। लेकिन अब की बार भी उन्होंने अपनी साधना नहीं छोड़ी। यह सब देख उस शिकारी से रहा नहीं गया और उस शिकारी ने महात्मा बुद्ध के पास जाकर कहा कि हे महात्मा, मुझे आपसे कुछ पूछना है। बुद्ध ने उस शिकारी की आवाज़ सुनी और उन्होंने अपनी आंखें खोली। महात्मा बुद्ध की आंखों की चमक से ही वह शिकारी हैरान था। आगे महात्मा बुद्ध ने कहा कि पूछो, क्या पूछना चाहते हो? शिकारी ने कहा कि जब मैंने आपको पत्थर मारा तो आपने कोई भी प्रतिक्रिया क्यों नहीं दी, जबकि चोट आपको बहुत जोर की लगी थी, आपको पीड़ा भी हो रही थी, लेकिन तब भी आपने कुछ नहीं कहा। शिकारी की इस बात को सुनने के बाद महात्मा बुद्ध ने कहा, इससे सिर्फ मेरे शरीर को कष्ट हुआ है, मेरे मन और मेरे मस्तिष्क को बिल्कुल नहीं। महात्मा बुद्ध की इस बात को सुनकर वह शिकारी अचंभित रह गया। उसने फिर महात्मा बुद्ध से पूछा कि फिर आपकी आंखों से ये आंसू क्यों बह रहे हैं? शिकारी की इस बात का जवाब देते हुए महात्मा बुद्ध ने कहा, तुम्हारे द्वारा किए गए इस गलत कार्य के परिणाम स्वरूप मेरा मन और मेरा मस्तिष्क आपस में विचार करके रो रहे हैं। तुमने इतना बड़ा पाप किया है, तुम्हें कैसी सजा मिलेगी? मेरा मस्तिष्क मुझसे यही कह रहा है। महात्मा बुद्ध की बातों को सुनकर वह शिकारी बिल्कुल भी हैरान हो गया और वह महात्मा बुद्ध के चरणों में जा गिरा।
और महात्मा बुद्ध से क्षमा मांगने लगा और कहा कि हे महात्मा, मुझे क्षमा कर दीजिए। आप पर मुझे बिल्कुल भी विश्वास नहीं था। लोग आपके बारे में बहुत सी अच्छी बातें किया करते थे। मुझे लगता था कि लोग आपके बारे में सिर्फ झूठी अफवाहें फैलाते हैं, लोग बेकार में ही आपकी बड़ाई किया करते हैं, परंतु मुझे आज यह बिल्कुल भी यकीन हो चुका है कि आपका ज्ञान सत्य है। मुझे क्षमा करें और अपने पास शरण दें। महात्मा बुद्ध बहुत ही दयालु थे। उन्होंने उस शिकारी से कुछ भी नहीं कहा, उसे क्षमा भी कर दिया और उसे अपना आशीर्वाद भी दिया। वह शिकारी महात्मा बुद्ध का आशीर्वाद पाकर एक महान व्यक्ति और साधक के रूप में अपना जीवन व्यतीत करने लगा। दोस्तों, इससे हमें यह समझ में आता है कि हमें भी अपने शरीर और अपनी आत्मा दोनों को मजबूत करना होगा। चाहे कितनी भी पीड़ा हो, कितनी भी तकलीफ हो, हमें उसे बर्दाश्त करना होगा। यदि आप उस पीड़ा और उस तकलीफ के सामने हार जाओगे तो आप कमज़ोर पड़ जाओगे। इसलिए खुद को मजबूत करो। यदि आपने अपने आप को मजबूत बना लिया तो परिस्थिति चाहे जो भी हो, चाहे कैसी भी हो, आपको कभी भी कोई भी तोड़ नहीं पाएगा। एक बार की बात है, महात्मा बुद्ध अपने शिष्यों के साथ भ्रमण पर निकले थे। दिन धीरे धीरे ढलता जा रहा था और रात होने को आई थी। महात्मा बुद्ध और उनके शिष्य इतना चल चुके थे कि वे थक चुके थे। वे जानते थे कि अब उनके शिष्यों को विश्राम की ज़रूरत है। तभी कुछ दूर चलने के बाद महात्मा बुद्ध और उनके सभी शिष्य एक बड़े से पेड़ के छांव में बैठ जाते हैं, जहां ठंडी ठंडी हवाएं भी चल रही थीं। महात्मा बुद्ध ने अपने सभी शिष्यों को कुछ देर यहीं पर विश्राम करने को कहा। सभी शिष्य वहां बुद्ध के साथ बैठ गए। तभी उनमें से एक शिष्य उठा और उसने महात्मा बुद्ध से पूछा कि भंते, मेरे मन में एक सवाल है, क्या आप मुझे उसका उत्तर देंगे? महात्मा बुद्ध ने कहा कि पूछो, तुम्हारे मन में क्या सवाल है? तभी उस शिष्य ने कहा, क्या विद्या को बल द्वारा सीखा या फिर छीना जा सकता है?
तब महात्मा बुद्ध ने उस शिष्य का जवाब देते हुए कहा कि नहीं, विद्या को केवल सेवा भाव से ही सीखा जा सकता है। तब शिष्य ने कहा, वो कैसे भला? तब महात्मा बुद्ध ने कहा कि मैं तुम्हें एक कहानी के द्वारा इसे समझाता हूं। महात्मा बुद्ध ने कहा कि बहुत समय पहले की बात है, एक फकीर एक जंगल में घास फूस की झोपड़ी बनाकर रहा करता था और उसे एक विद्या का बहुत अच्छी तरह से ज्ञान था। वह किसी भी पीतल को सोने में अपनी विद्या द्वारा बदल सकता था और वह फकीर इस विद्या का प्रयोग सिर्फ तभी करता था जब उसे बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती थी या फिर जब उसे किसी गरीब की मदद करनी होती थी। एक दिन एक बहुत ही गरीब ब्राह्मण उसके पास आया। उस ब्राह्मण को अपनी बेटी का विवाह करना था, लेकिन उसके पास उतने पैसे नहीं थे। उसने दुखी मन से ये सारी बातें उस फकीर को बता दी। फकीर समझ चुका था कि वह ब्राह्मण सच में बहुत गरीब है और उसे मदद की सख्त ज़रूरत है। तब उस फकीर ने अपनी विद्या का इस्तेमाल किया और एक पीतल के बर्तन को सोने का बनाकर उस ब्राह्मण को थमा दिया और उस ब्राह्मण से कहा कि इस बर्तन को बेचकर तुम्हें जो कुछ भी पैसे मिले तुम मुझसे अपनी बेटी की शादी कर देना। वह ब्राह्मण ये सब देखकर थोड़ा हैरान हो गया, लेकिन फिर भी उस ब्राह्मण ने फकीर से वह सोने का बर्तन लिया और सीधा सोनार के पास चला गया। सुनार ने उस बर्तन को देखा और सोचा कि इस गरीब फटीचर ब्राह्मण के पास ये सोने का बर्तन भला कहाँ से आया? हो ना हो ये बर्तन कहीं ना कहीं राजा का है। और वह सुनार उस ब्राह्मण को लेकर के राजा के दरबार में चला गया। राजा ने उन्हें देखा और उनसे वहां आने का कारण पूछा। तब उस ब्राह्मण ने राजा को सब कुछ सच सच बता दिया। ब्राह्मण की इन बातों को सुनने के बाद उस राजा के मन में लालच पैदा हो गया। उसने उस ब्राह्मण को तो छोड़ दिया, लेकिन राजा ने मन ही मन ये सोचा कि अगर मैं ये विद्या फकीर से सीख लेता हूँ तो मैं अपने राज्य का बहुत भला कर सकता हूँ। उसने अपने सैनिकों को भेजकर फकीर को बुलाने को कहा। सैनिक तुरंत ही गए और उस फकीर को वहां से लेकर आए। राजा ने बिना समय गंवाए फकीर से ये पूछा कि तुम पीतल को सोना बनाने की विद्या जानते हो?
उस फकीर ने राजा को सब कुछ सच सच बता दिया और कहा कि हे राजन, मुझे इस विद्या के बारे में पता है और मैं किसी भी पीतल के बर्तन को सोने में बदल सकता हूँ। तब राजा ने कहा कि हमें भी यह विद्या सीखनी है, क्या तुम मुझे सिखा सकते हो? तब फकीर ने कहा कि नहीं, मैं आपको यह विद्या नहीं सिखा सकता हूँ। फकीर की इस बात को सुनकर राजा को क्रोध आ गया। राजा ने फकीर से कहा कि मैं तुम्हें पंद्रह दिन का समय देता हूँ, यदि तुमने मुझे यह विद्या सिखा दी तब तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, और अगर तुम मुझे यह विद्या नहीं सिखाते हो तो मैं तुम्हें फांसी पर चढ़ा दूंगा। अब अगले पंद्रह दिनों तक राजा रोज एक सिपाही को उस फकीर के पास भेजा करता था, ये जानने के लिए कि क्या वह फकीर राजा को यह विद्या सिखाने के लिए तैयार है या फिर नहीं। लेकिन वह फकीर राजा के उन सैनिकों को रोज मना कर दिया करता था। राजा ने काफ़ी सोच विचार किया और उसे एक युक्ति सूझी। वह समझ चुका था कि यहाँ पर धमकी देकर या फिर जोर ज़बरदस्ती से उस फकीर को नहीं मनाया जा सकता। तब उसने एक दूसरा उपाय सोचा। जब पंद्रह दिन पूरे होने में सिर्फ सात दिन बचे हुए थे, तब राजा रोज फकीर के पास भेष बदल कर जाया करता था और रोज उस फकीर की सेवा किया करता था। राजा ने फकीर की इतनी सेवा की कि वह फकीर बहुत खुश हो चुका था। एक दिन वह फकीर इतना खुश था कि उसने राजा से पूछा कि बता, तू क्या चाहता है? तब उसने कहा कि आप मुझे यह विद्या सिखा दीजिए जिसमें आप पीतल को सोने में बदल देते हैं। वह फकीर कुछ देर के लिए सोच में पड़ गया, लेकिन आखिरकार वह उस विद्या को सिखाने के लिए मान गया। उस फकीर ने वह विद्या राजा को दे दी, लेकिन साथ में यह भी कहा कि मेरी इस बात को याद रखना कि तुम इस विद्या का इस्तेमाल सिर्फ तभी कर सकते हो जब कोई बहुत ही गरीब या फिर बहुत ही परेशान हो, जिसके पास और कोई रास्ता ना हो, जिसकी मदद सिर्फ तुम ही कर सकते हो, तभी इसका इस्तेमाल करना। फकीर की इन बातों को सुनने के बाद वह राजा वापस अपने महल में आ गया और जब पंद्रह दिन पूरे हो गए तब उसने फकीर को वापस बुलाया और उस फकीर से कहा कि बता, तू मुझे ये विद्या सिखाने को तैयार है या नहीं? तब फकीर ने कहा कि नहीं राजन, मैं ये विद्या आपको नहीं सिखा सकता। राजा ने कहा कि तुम्हें फांसी की सजा दे दी जाएगी।
इस पर फकीर ने कहा कि वो मुझे खुशी खुशी मंजूर है, लेकिन मैं आपको ये विद्या नहीं सिखा सकता। तब वह राजा जोर जोर से हंसने लगा और कहा कि जिस विद्या पर तुम्हें इतना गर्व है वह विद्या अब मैं भी जानता हूँ। और उसने फकीर को एक पीतल के बर्तन को सोने में बदल कर दिखाया। फकीर ने कहा, राजन, तुमने यह विद्या किसी की सेवा करके सीखी है। किसी को भी डरा कर या फिर धमका कर ये विद्याएं सीखी नहीं जा सकती। महात्मा बुद्ध ने ये कहानी यहीं पर समाप्त कर दी और अपने शिष्य को समझाते हुए कहा कि अब तुम्हें तुम्हारे सवालों का जवाब इस कहानी से मिल चुका होगा। इस पर शिष्य ने कहा, जी हाँ, मुझे अपने सवालों का जवाब मिल गया है। महात्मा बुद्ध ने कहा कि कभी ज्ञान जबरदस्ती नहीं सीखा जा सकता। ज्ञान ऐसी चीज है जिसे व्यक्ति जितना बांटता है ये उतना ही बढ़ता जाता है। दोस्तों, अगर आपके पास भी कोई ऐसी विद्या है जो औरों के काम आ सकती है तो उस विद्या का सही प्रयोग करें, ना कि उसका गलत फायदा उठाएं। आगे महात्मा बुद्ध के शिष्य ने महात्मा बुद्ध से कहा कि भंते, मैं आपकी बात समझ गया हूं। और उसके बाद सभी शिष्यों ने वहीं पर भोजन किया और कुछ देर विश्राम करने के बाद वो आगे आश्रम के लिए निकल पड़े। दोस्तों, उम्मीद है कि आपने आज की इस कहानी से कुछ न कुछ सीखा होगा। वो क्या है वो मुझे आप कमेंट में बता सकते हैं। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो भी पसंद आएगी, तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसी एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।